दोस्तों, अगर आपकी शुगर कंट्रोल में नहीं रहती है, बहुत ज़्यादा बढ़ी रहती है, तो आज मैं sugar ko control karne के कुछ उपाय बताने जा रहा हूँ। अगर आप इसको अप्लाई करते हैं तो आपको फ़ायदा ज़रूर होगा और आपकी बढ़ी हुई शुगर बिल्कुल कम हो जाएगी। दोस्तों, आप लोगों ने अलसी का नाम तो सुना ही होगा। अलसी में बहुत ज़्यादा मात्रा में फाइबर पाया जाता है, जो आपके बॉडी में शुगर और फैट को कम करने में आपकी बहुत मदद करता है। तो उसके लिए आपको करना ये है कि आप रोज़ सुबह एक चम्मच भुनी हुई अलसी चबा कर खाएं। जब आप सुबह उठें तो रोज़ सुबह आप भुनी हुई अलसी चबा के खाएं और उसके बाद आप गुनगुना पानी पी लें। अगर आप कुछ दिन अप्लाई करते हैं इसको तो आपकी शुगर बिल्कुल कंट्रोल में रहेगी और आप पूरी तरह से फिट रहेंगे। दूसरा है दोस्तों करेला। करेला तो सभी को पता होगा। करेले में मौजूद बायोकेमिकल्स पैनक्रियाज में इंसुलिन की मात्रा बढ़ाकर आपके ब्लड शुगर लेवल को कम करने में आपकी बहुत मदद करते हैं। आप रोज़ सुबह खाली पेट करेले का जूस पीजिए और अगर आप डेली करेले का जूस नहीं पी पाते हैं तो आप हफ्ते में कम से कम एक बार करेले की सब्ज़ी ज़रूर खाएं। और दोस्तों दालचीनी, दालचीनी तो हर घर में हर किचन में मिल जाएगी आपको। दालचीनी में बहुत ही अच्छी मात्रा में बायो एक्टिव तत्व पाए जाते हैं जो आपके ब्लड शुगर लेवल को कंट्रोल में करते हैं। आप रोज़ दालचीनी वाली चाय पिएं या आप इसका यूज़ खाने में करें। अगर आप कुछ दिन इन उपायों को अप्लाई करते हैं तो आपकी शुगर बिल्कुल कंट्रोल में रहेगी और आप पूरी तरह से फिट और हेल्दी रहेंगे।